नमस्कार ATOZDISHES Usha Korjani में आप सबका स्वागत है। आज आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ Ghee rice. ये खाने में बहुत ही मज़ेदार लगते हैं, झटपट से बन जाते हैं और घर में सभी को पसंद आएंगे। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। उसके लिए मैंने यहाँ पर लिए थे दो कप बासमती चावल। इसे मैंने अच्छे से दो से तीन पानी से धो लिया। अब इसे हम दस मिनट तक भिगो के रख देंगे। तो जब तक ये भिग रहे हैं, मैंने गैस के ऊपर रख दी है इस तरह से एक कढ़ाई और इसके अंदर मैं डालूंगी चार चम्मच घी। ये Ghee rice है तो ये घी से ही बनाए जाते हैं, इसमें तेल का इस्तेमाल नहीं होता है। घी गर्म हो चुका है तो अब इसके अंदर एक चौथाई कप काजू और एक चौथाई कप किशमिश डालेंगे। आंच को हम बिल्कुल ही धीमी कर लेंगे और इसे हम अच्छे से भूनेंगे। धीमी आंच पर ही इसे भूनना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं किशमिश अच्छे से फूल चुकी है, काजू का कलर चेंज हो चुका है। तो अब ये काजू और किशमिश है, इसे हम निकाल कर एक प्लेट में इस तरह से रख देंगे। तो यहाँ पर दोनों को मैंने रख दिया है। अब उसी कढ़ाई में डालेंगे एक चक्र फूल यानी कि स्टार एनीस, इसी के साथ एक तेज पत्ता डाल रही हूँ, आठ से दस साबुत काली मिर्ची डाल रही हूँ, तीन से चार लौंग डाल रही हूँ और एक दालचीनी का टुकड़ा और एक चम्मच सौंफ डाल रही हूँ। अच्छे से धीमी आंच पर इसे हमें भूनना है, हल्का सा, ज़्यादा नहीं। और इसके अंदर मैं डाल रही हूँ तीन लंबे कटे हुए इस तरह से प्याज। लगातार चलाएंगे और इसे प्याज को लाल होने तक हमें भूनना है, ज़्यादा नहीं, हल्का लाल होना चाहिए। देखिए इस तरह से होना चाहिए, एकदम पूरा लाल नहीं कीजिएगा। अब इसमें से थोड़ा इस तरह से निकाल कर हम प्लेट में निकाल लेंगे। ये हम ऊपर से डालेंगे तो यहाँ पर निकाल लिया है। अब बचे हुए प्याज में एक चम्मच अदरक की पेस्ट और अच्छे से इस तरह से मिला लेना है। दस मिनट हो चुके हैं चावल को भिगोए हुए, तो अब ये चावल डाल देंगे और अच्छे से मिलाएंगे। जो आप Ghee rice बनाते हैं उसमें आप बासमती चावल ही इस्तेमाल कीजिए, वो ज़्यादा बढ़िया लगते हैं। पर अगर आपको छोटे करने तो आप वो भी कर सकते हैं। अच्छे से मिलाने के बाद तीन कप हम पानी डालेंगे इसके अंदर। दो कप चावल में तीन कप पानी, एक चम्मच नमक डालेंगे, आप अपने स्वाद के अनुसार भी डाल सकते हैं। अच्छे से मिला लेंगे और इसके अंदर मैं डालूंगी तीन इस तरह से लंबी कटी हुई हरी मिर्ची और इसे आधा ढककर पाँच मिनट तक हम पकाएंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं पाँच मिनट हो चुके हैं और हल्का हल्का पानी रह चुका है, बाकी हमारा सूख चुका है। तो अब इसके अंदर जो हमारे ये काजू और किशमिश थे वो इस तरह से ऊपर से डाल देंगे और थोड़े से बचा के रखेंगे, वो हम ऊपर से डालेंगे। तो अच्छे से मैंने मिला लिया है। अब इसे हम पूरा ढक देंगे और पाँच मिनट तक पकाएंगे। पहले आधा ढकना है और फिर पूरा। तो यहाँ पर पाँच मिनट हो चुके हैं और हमारे जो ये Ghee rice है पककर तैयार है। गैस को बंद कर देना है और इसे ढककर पाँच से दस मिनट तक ऐसे ही रख देना है ताकि अंदर तक अच्छे से फ्लेवर चले जाए। पाँच से दस मिनट हो चुके हैं, ढक्कन को हटा लेंगे और आप देख सकते हैं कितने बढ़िया हमारे ये Ghee rice बनकर तैयार है। और जो हमने थोड़ा सा प्याज और काजू और किशमिश को निकाल के रखा था वो इस तरह से ऊपर से डाल देंगे तो तैयार है। ये खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगता है, घर में सभी को पसंद आएगा और झटपट से बन जाता है। तो इसे ट्राई कीजिए और मुझे कमेंट्स में बताइए कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी है। अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। आज के लिए बस इतना ही। Thank you for watching.